Leucas aspera, Dronapushpi, Tamba और Tumba. नमस्कार, आज मैं जिस पौधे के बारे में आपको जानकारी देने जा रहा हूँ, उस पौधे का नाम है Leucas aspera, जिसे Dronapushpi या Guma साग के रूप में जाना जाता है। यह पौधा हमारे परिवेश में मिलता है, खरपतवार के रूप में उगता है, पौष्टिक है, औषधीय है। हम इसे नहीं पहचानते हैं, इसके कारण इसके उपयोग, गुणों का उपयोग नहीं कर पाते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे पहचानेंगे, ये कहाँ पाया जाता है, कैसा दिखता है, इसके पौष्टिक गुण क्या-क्या हैं, इसके औषधीय गुण क्या-क्या हैं और इसे कैसे उपयोग करें। तो इस पौधे का बोटेनिकल नाम Leucas aspera है, जो फैमिली लैमिएसी का सदस्य है। इंग्लिश में इसे कॉमन ल्यूकस, हिंदी में इसे Goma, Guma या Chota halkusha बोलते हैं। संस्कृत में Dronapushpi या Chitrapathrika, गुजराती में Kulnnphul, पंजाबी में Guldor, मराठी में Tamba, तेलुगु में Tummachettu, कन्नड़ में Tumbeguda, उड़िया में Bhutamari, तमिल में Thumbai और मलयालम में Tumba के नाम से इसे जाना जाता है। यह पौधा सीधा होता है, डिफ्यूजली ब्रांच्ड होता है, वार्षिक छोटा पौधा है जो 15 से 40 सेंटीमीटर ऊंचा होता है। यह रबी सीजन की फसलों में जैसे कि गेहूं की, मक्का की और अरहर की, अरहर की फसलों में प्रचुर मात्रा में स्वयं उगता है। यह सड़क के किनारे व्यर्थ पड़ी जमीनों में भी यह स्वयं उग जाता है। यह हिमालय से लेकर के इंडिया के सदर्न मोस्ट पार्ट और यहाँ तक कि श्रीलंका में बहुतायत से उपलब्ध होता है। इंडिया और फिलीपींस में यह सबसे कॉमन खरपतवार माना जाता है। यह अफ्रीका में, एशिया के अन्य भागों में, पैसिफिक आइलैंड में, साउथ अमेरिका और चाइना में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है। इस पौधे का स्टेम जो होता है वो सीधा होता है और कड़ा होता है और क्वाड्रेंगुलर होता है, जो नीचे से डिफ्यूजली ब्रांच्ड होता है। पत्तियां इसकी लीनियर होती हैं, ढाई से साढ़े सात सेंटीमीटर लंबी होती हैं, टिप इनका ब्लंट होता है और घुमावदार मार्जिन होती है। फूल जो इसके होते हैं वो गुच्छे में या होर्ल में होते हैं, जो या तो सबसे ऊपर पौधे के उगते हैं और इसके एक्सिल से, पत्तियों के टहनियों के एक्सिल से भी निकलते हैं। ढाई सेंटीमीटर तक इनका डायमीटर होता है और इसमें वाइट फ्लावर्स भरे हुए होते हैं। फ्रूट इसके नटलेट्स के प्रकार के होते हैं, चिकने होते हैं और ब्राउन होते हैं। सीड्स सब सिलेंड्रिकल होते हैं और रेडिश ब्राउन होते हैं और इसका फ्लावरिंग और फ्रूटिंग मुख्यतः रेनी सीजन में होता है।
यह पौधा बरसात से लेकर के जाड़े तक यानी जुलाई से जनवरी तक बहुतायत से उपलब्ध होता है। पत्तियाँ और इसके यंग शूट को कलेक्ट किया जाता है, चॉप किया जाता है, फ्राई और रोस्ट करके खाया जाता है। ऐसा मान, ऐसी मान्यता है कि इस पौधे को खाने से शरीर को शक्ति मिलती है और विभिन्न बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्राप्त होती है। इसके बीज भी कच्चे खाए जाते हैं। बीजों में एक तेल निकलता है जिसे कुकिंग में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अब अगर इसके न्यूट्रिएंट्स के बारे में जानें तो इसमें प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में, कार्बोहाइड्रेट और फिनॉल्स और विटामिन सी और ई पाए जाते हैं। टैनिन भी प्रचुर मात्रा में मिलता है। फैट की मात्रा इसमें काफ़ी कम होती है। न्यूट्रिएंट्स में, मिनरल्स में calcium, chromium, sodium, potassium, copper, iron, manganese और जिंक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होते हैं। यह पौधा हमारे परिवेश में पाया जाता है, खरपतवार के रूप में स्वयं उगता है, पौष्टिक है, स्वादिष्ट है, लेकिन चूँकि हम इसके औषधीय गुण का उपयोग नहीं कर पाते हैं, इसे नहीं पहचानने के कारण, तो ऐसे पौधों के बारे में अगर आपको रुचि है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं इसके औषधीय गुणों के बारे में। यह पौधा जो है इसमें बहुत से ऐसे फाइटोकेमिकल्स जैसे कि flavonoids, glycosides, alkaloids, tannin, saponins, triterpenoids, quinones और फिनोलिक कंपाउंड्स पाए जाते हैं जो इसे औषधीय गुण प्रदान करते हैं। यह पौधा एंटीऑक्सीडेंट है क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी और ई पाया जाता है। इसके अलावा इसमें एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बायोएक्टिव सबस्टांस ल्यूकासिन आइसोलेट किया गया है जो बॉडी को बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। इसके अलावे इस पौधे में को हिपैटोप्रोटेक्टिव यानी लीवर को प्रोटेक्ट करने वाला माना गया है। यह लीवर की टॉक्सिसिटी को कम करता है, उसके फंक्शंस को इम्प्रूव करता है और उसे सुदृढ़ बनाता है। यह antiinflammatory है। इसकी पत्तियों का जूस जो है वो त्वचा की बीमारियों जैसे सोरियासिस में, क्रोनिक स्किन इरप्शन में और यहाँ तक कि रूमेटिज्म में लगाने से आराम मिलता है। यह पौधा Antifungal भी होता है। इस पौधे में अन्य गुणों में एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी प्रमुख है। इसके जड़ में स्टेम, लीफ, फ्लावर सभी का, सभी में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। यह ई कोलाई के विरुद्ध बहुत अधिक कारगर है। इसके अलावा बहुत से ऐसे बैक्टीरिया हैं जिनके विरुद्ध यह कारगर औषधि मानी गई है। यह मॉस्किटोसिडल भी है। इसका लीफ का जो जूस होता है वो मॉस्किटो को भगाने में ही प्रयोग होता है और लार्वी को भी मारने में कारगर है। इसके अलावे इसके पत्तियों का जूस जो होता है वो हमारी आंत की म्यूकोसा को प्रोटेक्ट करता है, जिसके कारण इससे अल्सर आदि में इससे काफ़ी रिलीफ मिलती है।
सबसे प्रमुख गुण इसका है कि यह Parkinson's disease के विरुद्ध काफ़ी कारगर माना गया है। इसकी पत्तियों का रस जो होता है वो हमारे नर्वस सिस्टम को अधिक शक्तिशाली बनाता है और हमारे मोटर कोऑर्डिनेशन को इंक्रीज करता है, जिसके कारण पार्किंसंस डिसऑर्डर में यह काफ़ी आराम प्रदान करता है। यह पौधा फीवर में, कफ और कोल्ड में भी काफ़ी कारगर है। इसका जूस दिया जाता है ऐसे मरीजों में को, और इंसेक्ट बाइट में या स्नेक बाइट में भी इसकी पत्तियों को पीस करके उसको घाव वाले स्थान पर लगाने से काफ़ी आराम मिलता है। अन्य इसका एक प्रमुख उपयोग होता है आँखों और नाक के घावों में। इसके लीफ के सैप को, लीफ का जो जूस होता है उसको आँख और नाक में बूंद बूंद डाला जाता है। यह नोज की ब्लीडिंग को Sinusites में और हेडेक में बहुत कारगर औषधि मानी गई है। तो आज हमने इस पौधे के बारे में जाना जो हमारे परिवेश में उगता है और यदि हम इसका उपयोग करें तो हम न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी को बढ़ाने में काफ़ी सहयोग कर सकते हैं। यह पौधा प्रकृति ने हमें उपहार स्वरूप प्रदान किया है, तो हमें चाहिए कि हम इसका अधिकाधिक उपयोग करें क्योंकि यह हमें मुफ्त में प्राप्त होता है। इस चैनल पर ऐसे बहुत से वीडियो अपलोड किए गए हैं, तो यदि आपको ऐसे वीडियोस में रुचि है तो आप इस चैनल पर जा कर के उसको देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।